आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Redmi के फ़ोन में WhatsApp पर लॉक कैसे लगा सकते हैं या फिर WhatsApp पर पासवर्ड कैसे लगा सकते हैं। तो आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। WhatsApp पर लॉक या फिर पासवर्ड सेट करने के लिए अपने MI के फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा ऐप्स, ऐप्स ऑप्शन पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा एक ऐप लॉक का ऑप्शन। अगर यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा तो ऊपर आप सेटिंग्स में सर्च कर सकते हैं। तो ऐप्स पर क्लिक करके हम ऐप लॉक पर क्लिक करते हैं। उसके बाद एक ऑप्शन आएगा नीचे टर्न ऑन, इस पर क्लिक करिए। अब उसके बाद एक ऑप्शन आएगा चेंज पासवर्ड, चेंज पासवर्ड पर क्लिक करके अगर आपको पिन सेट करना है तो पिन पर क्लिक करिए, पासवर्ड सेट करना है तो पासवर्ड पर क्लिक करिए। तो जैसे कि हम पैटर्न लॉक सेट करेंगे तो ये ऑलरेडी यहाँ पर सेलेक्ट है। तो उसके बाद अपना जो लॉक आपको क्रिएट करना है, जो आपको व्हाट्सएप पर लगाना है वो क्रिएट करिए। अब उसके बाद फिर से एंटर करिए यानी कि कंफर्म करिए। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करिए। अब उसके बाद अगर आपको एम आई अकाउंट ऐड करना है तो साइन इन एंड ऐड पर क्लिक करके कर सकते हैं। तो हम not now यानी कि नहीं करेंगे, एम आई अकाउंट को ऐड हमें नहीं करना है तो not now पर फिर से क्लिक करेंगे। अब इन एप्लीकेशन को अगर आपको लॉक करना है तो कर सकते हैं, जैसे कि ओनली व्हाट्सएप को करना है तो बाकी एप्लीकेशन को अनसेलेक्ट करिए यानी कि टिक हटा दीजिए। और आप देख सकते हैं व्हाट्सएप हमारा यहाँ पर सेलेक्ट है तो यूज ऐप लॉक पर क्लिक करेंगे। अगर आपने फिंगर ऐड किया है अपने फ़ोन में तो फिंगरप्रिंट से अनलॉक कर सकते हैं, तो फिंगर वेरीफाई होकर आप व्हाट्सएप का ऐप लॉक अपनी फिंगर से भी अनलॉक कर सकते हैं। तो जैसे कि व्हाट्सएप यहाँ पर आपका लॉक हो चुका है, अगर नहीं हुआ है तो यहाँ से लॉक कर दीजिए। अब उसके बाद आप चेक कर सकते हैं आपके व्हाट्सएप पर यहाँ पर लॉक लग जाएगा कुछ इस टाइप से। फिंगर से अनलॉक कर सकते हैं या फिर अपना पैटर्न या फिर पासवर्ड एंटर करके आप इसे अनलॉक कर सकते हैं। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।